एक तरफ तेजस्वी यादव के जन्मदिन के दिन राजद कार्यालय के बाहर आंगनबाड़ी सेविकाओं को बुरी तरीके से पीटा जाता है, तो दूसरी तरफ पप्पू यादव उनको अपने हाथों से खाना खिलाते हैं। पप्पू यादव खुद खाना बनाते हैं और आंगनबाड़ी सेविकाओं को अपने हाथों से खाना खिलाते हैं और उसके बाद कहते हैं कि अगर हम सरकार में रहते तो छाती पर बैठकर इनका इनका हक जो है वो हम दिलवाते, छाती पर बैठ जाते। वो गठबंधन के तमाम दलों को सुना रहे थे कि सिर्फ सीट शेयरिंग के लिए आप गठबंधन में हैं, सिर्फ सरकार में बैठने के लिए गठबंधन में हैं, क्या आपको इतना भी हक नहीं कि अधिकार नहीं कि आप जाकर आंगनबाड़ी सेविकाओं को इनका हक दिला सके। जहां एक तरफ लोग दिवाली और छठ मना रहे हैं, ये सड़कों पर लाठियां खा रही हैं और पप्पू यादव ये सब कहते हुए उनके गले लग जाते हैं और कहते हैं कि आपका भाई आपके साथ है और तब तक रहेगा जब तक आप लोगों का अधिकार नहीं मिलेगा। और अब विस्तार से आपको समझाएंगे कि पूरा मामला क्या है, आखिर आंगनबाड़ी सेविकाओं के साथ पप्पू यादव खड़े होकर नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव को क्यों सुना रहे हैं। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और ये तस्वीर आप देख लीजिए, ये तस्वीर है पप्पू यादव की और ये भीड़ जो है वो आंगनबाड़ी सेविकाओं की भीड़ है जो कि बीते तीन चार दिनों से पटना की सड़कों पर उतर रही हैं, लाठियां खा रही हैं। विधानसभा का शीतकालीन सत्र चल रहा था, अंदर सत्र चल रहा है और सदन के बाहर ये महिलाओं जो है, महिलाओं पर लाठीचार्ज हो रहा था, महिला पिटा रही थी। उसके बाद महिलाओं को लगा कि चलो तेजस्वी यादव का जन्मदिन है, उनके पार्टी कार्यालय चलते हैं, तो उनके पार्टी कार्यालय जाकर हम लोग अपना अधिकार मांगेंगे, अपना हक मांगेंगे। और जब तेजस्वी यादव की पार्टी राजद के पार्टी कार्यालय में महिला पहुंचती है तो वहां पर इनके ऊपर पानियों का बौछार किया जाता है और उसके बाद फिर लाठीचार्ज किया जाता है और बुरी तरीके से इनको वहां से खदेड़ कर भगा दिया जाता है। और फिर पप्पू यादव इन सबको जो है वो एक जगह पर ले जाते हैं, कहते हैं कि आप लोग यहां रहिए, आप लोगों के रहने खाने का व्यवस्था हम करेंगे, आप लोग यहाँ रहिए खाइए और हम खाना बनाएंगे। पप्पू यादव एक जगह पर ले जाते हैं उनको, वहां पर टेंट गिरता है और उस टेंट के अंदर इन महिलाओं को रखते हैं। गर्दनी बाग एक मैदान है, उस मैदान में टेंट गिराकर इन महिलाओं को रखा जाता है। पप्पू यादव अपने हाथों से खाना बनाते हैं, खाना बनाकर इनको खिलाते हैं और उसके बाद कहते हैं कि आपको आपका भाई अधिकार दिलाएगा, आपका जो भी अधिकार होगा आपका भाई आपके साथ रहेगा, आपकी लड़ाई लड़ेगा। और ये तस्वीर देख लीजिए, ये बीच में आपको पप्पू यादव नजर आएंगे और चारों तरफ से महिलाओं ने इनको घेर रखा है।
अपने साथ वो सेल्फी ले रही हैं, वो बता रही हैं कि हमारा भाई हमारे साथ आ गया है, अब नीतीश कुमार कुछ नहीं कर पाएंगे, अब तेजस्वी यादव कुछ नहीं कर पाएंगे, हमारी लड़ाई पप्पू यादव लड़ेंगे। और पप्पू यादव कह रहे हैं कि तेजस्वी जी ऐसे नहीं होगा, इस तरीके से सरकार आप नहीं चला सकते हैं, नीतीश जी ऐसे आप सरकार नहीं चला सकते हैं। और उसके बाद वो माले के और कांग्रेस के नेताओं को कहते हैं कि क्या सिर्फ सीट शेयरिंग के लिए आप लोग गठबंधन में हैं? क्या आपकी इतनी भी हैसियत नहीं कि आप जाकर तेजस्वी यादव से कह सके, चाहे नीतीश कुमार से कह सके कि महिलाओं पर लाठीचार्ज क्यों हो रहा है? आप उनका अधिकार दीजिए, उनका हक दीजिए। दिवाली छठ में सब लोग अपने घर पे है, साफ सफाई कर रहा है, दिवाली छठ मनाने की तैयारी कर रहा है, और इन महिलाओं को आप बुरी तरीके से पीट रहे हैं क्योंकि वो पटना में अपना अधिकार मांगने आई हैं और इस तरीके से काम नहीं चलेगा। वो ये कहते हैं कि अगर हम सरकार में रहते ना, हम सरकार का हिस्सा रहते तो छाती पर बैठकर और कहते कि अधिकार दीजिए, यानी कि तेजस्वी यादव के छाती पर बैठकर पप्पू यादव कहते कि दीजिए, अधिकार दीजिए, महिला जो है सड़क पर उतर रही है, उन पर लाठीचार्ज नहीं होना चाहिए, उनको उनका अधिकार दीजिए। नीतीश कुमार के छाती पर बैठकर पप्पू यादव कहते कि महिलाओं को उनका अधिकार दीजिए, आंगनबाड़ी सेविका पर इस तरीके से लाठीचार्ज नहीं होना चाहिए। और लगभग लगातार तीन दिन तक आंगनबाड़ी सेविकाओं पर लाठीचार्ज होते रहा। पहला दिन आपको विधानसभा और उसके बाद दूसरा दिन डाक बंगला चौराहा, तीसरा दिन राजद कार्यालय, और इसी तरीके से महिला प्रतिदिन सुबह उठकर कभी विधानसभा का घेराव, तो कभी डाक बंगला चौराहा को बंद कर देना, तो कभी राजद कार्यालय के बाहर जाकर धरना देना, लेकिन महिलाओं की बात कोई नहीं सुन रहा। मतलब आंगनबाड़ी सेविका जो है वो लगातार गर्दनी बाग में आंदोलन कर रही थी। जब उनको लगा कि अब हम-, हमारी बात नहीं सुनी जाएगी तो वो विधानसभा का घेराव करती हैं, उसके बाद फिर लाठीचार्ज होता है, फिर वो डाक बंगला चौराहा को बंद करती हैं, फिर लाठीचार्ज होता है, फिर वो राजद कार्यालय जाती हैं, फिर लाठीचार्ज होता है। और अब पप्पू यादव कह रहे हैं कि आपकी लड़ाई हम लड़ेंगे। देखिए किस तरीके से महिला जो है वो पप्पू यादव के गले लगकर रो रही हैं। पप्पू यादव कह रहे हैं कि आपका भाई आपके साथ है, आप चिंता मत करिए, छाती पर बैठकर आपका अधिकार हम दिलाएंगे। और अब आगे देखिए क्या होता है। क्या वाकई में पप्पू यादव जो है वो तेजस्वी को कहेंगे कि आंगनबाड़ी सेविकाओं को उनका अधिकार हक दे दीजिए, ऐसे हम मानने वाले नहीं है। अब आगे देखिए क्या होता है। बहरहाल खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Janta Junction.